हाँ तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paper hacker के यूट्यूब चैनल पर। आज हम डिस्कस करेंगे यूनिट नंबर एट आपकी, ठीक है, बीएससी जो बीए आपका फर्स्ट ईयर सेकंड सेमेस्टर की Hindi का आप प्रैक्टिस सेट अभी डिस्कस कर रहे थे हम, तो गैस पेपर हम ही डिस्कस कर रहे थे और इसका जो है आठवीं यूनिट हम अभी करने वाले हैं। क्या है आपकी आठवीं यूनिट? Hindi कंप्यूटर टंकण और शॉर्ट हैंड जो है उसका सैद्धांतिक पक्ष और hindi sahitya में शोध जो हुए हैं उससे संबंधित ये आपकी आठवीं यूनिट है, ठीक है। तो हम इसको जल्दी से पूरी यूनिट को ख़त्म करते हैं और इस पूरी यूनिट को हम एक ही वीडियो में जो है कवर करने वाले हैं। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, मंगल फॉन्ट क्या है? क्या कह रहा है, मंगल फॉन्ट क्या है आपका? यूनिकोड फॉन्ट है, नॉन यूनिकोड फॉन्ट है, वेब ब्राउजर है या वेबसाइट है, क्या है यहाँ पर? तो मंगल फॉन्ट जो है वो है यूनिकोड फॉन्ट। क्या है? यूनिकोड फॉन्ट आपका कहलाता है मंगल फॉन्ट। अगला क्वेश्चन कह रहा है सिद्धांत फॉन्ट किस भाषा के लिए प्रयुक्त होता है? सिद्धांत जो फॉन्ट है वो आपका उर्दू, गुजराती, मराठी के लिए या संस्कृत के लिए प्रयुक्त होता है यहाँ पर। तो हमें बताना है कि सिद्धांत जो फॉन्ट होता है वो संस्कृत के लिए प्रयुक्त होता है। किसके लिए? संस्कृत के लिए प्रयुक्त किया जाता है। नॉन यूनिकोड फॉन्ट है, नॉन यूनिकोड फॉन्ट कौन सा है? मंगल, कोकिला, वॉकमैन, चाणक्य, अपा अपराजिता, ठीक है। तो यहाँ पर जो नॉन यूनिकोड फॉन्ट है वो है वॉकमैन चाणक्य। कौन सा? वॉकमैन चाणक्य। टाइटल बार होता है, क्या होता है ब्राउजर में, मंगल फॉन्ट में, पावर पॉइंट में या यूनिकोड में? तो टाइटल बार बार जो होता है आपका वो पावर पॉइंट में पाया जाता है, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखेंगे। जो मुख्य मेन्यू फाइल फाइल में है, मुख्य मेन्यू फाइल में है, क्या है? सेव है। मुख्य मेन्यू फाइल जो होती है उसमें क्या होता है? सेव, ओपन, क्लोज, इन तीनों के ऑप्शन आते हैं मुख्य मेन्यू फाइल में, ठीक है। तो उपर्युक्त से सभी आपका सही आंसर हो जाएगा। पावर पॉइंट संपादन का काम क्या होता है? पावर पॉइंट का क्या काम होता है? एडिट मेन्यू, ठीक है, और view menu, format menu, insert menu, इनमें से कौन सा सही आंसर हो जाएगा? एडिट मेन्यू आपका सही आंसर हो जाएगा। स्लाइड शो को कस्टमाइज करने के लिए प्रयुक्त होता है। स्लाइड शो, शो को कस्टमाइज किससे करते हैं? इंसर्ट से, फॉर्मेट से, स्लाइड शो मेन्यू से या व्यू मेन्यू से? तो जो आपका स्लाइड शो कस्टमाइज का ऑप्शन आता है वो आता है आपका स्लाइड शो मेन्यू के द्वारा। किसके द्वारा? स्लाइड शो मेन्यू के द्वारा आपका आता है। आंसू का अर्थ है।
आंसू का अर्थ क्या है? संक्षिप्त रूप में, ठीक है। आंसू कभी मतलब संक्षिप्त रूप में। आंसू का मतलब क्या होता है? विस्तृत, व्याख्या, पल्लवन या संक्षिप्त। तो आपका डी सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। आंसू लिपिक को होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? लड़ाकू, धावक, आलस्य है, एकाग्रचित। तो आंसू लिपिक को कैसा होना चाहिए? एकाग्रचित होना चाहिए, ठीक है। आंसू लिपिक जो होता है वो एकाग्रचित होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कह रहा है बाष्प का इंजन उदाहरण है। बाष्प का इंजन किसका उदाहरण है? प्रायोगिक शोध का, सैद्धांतिक शोध का, या समाजशास्त्रीय शोध, या इनमें से कोई नहीं। तो जो प्रयोग के द्वारा शोध किया गया है, ठीक है, उसी के द्वारा क्या बना? बाष्प का इंजन बना। तो प्रायोगिक शोध आपका सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। प्राचीन जो व्याकरण का ध्वनि शास्त्रीय चिंतन शीर्षक शोध कार्य करता है, क्या कार्य करता है? पठानुसंधान, <clears throat> लोकातात्विक शोध या शैली वैज्ञानिक शोध या काव्य शास्त्रीय शोध। तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ से डी ऑप्शन, ठीक है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। कामया कामायनी का मनोवैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? शोध क्या कहलाता है? कामा कामायनी का मनोवैज्ञानिक अध्ययन शोध है, किसका शोध है? <clears throat> पठानुसंधान का, समाजशास्त्रीय शोध का, साहित्य ऐतिहासिक शोध का, या साहित्य और ऐतिहासिक, वो मिलकर लिखा हुआ है साहित्य ऐतिहासिक, ठीक है। अंतर विद्यावर्ती शोध क्या है? अंतर विद्यावर्ती शोध, इसका सही आंसर भी यही हो जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही आंसर यहां से हो जाएगा। परिकल्पना को दो या अधिक चरों के माध्यम मध्य संबंधों का कथन किसने माना है? कह रहा है परिकल्पना को दो या अधिक चरों के मध्य संबंधों का कथन किसने माना है? तो किसने माना है? कुमार रणजीत ने, कार्ल लिंगर ने, हडसन ने, या इनमें से किसी नहीं। तो यहाँ पर कार्ल लिंगन जो हो जाएगा, कार्ल लिंगर, वो सही आंसर हो जाएगा। शोध प्रक्रिया का पहला चरण क्या होता है? विषय का चयन करना, या विषय की रूपरेखा निर्माण करना, या सामग्री का संकलन करना, या प्रतिवेदन। तो शोध जो प्रक्रिया होती है वो शुरू होती है आपकी विषय चयन से। किससे? विषय चयन से शुरू होती है। सामग्री संकलन शोध प्रक्रिया का कौन सा सोपान है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सामग्री संकलन शोध प्रक्रिया का कौन सा सोपान है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा पहला, दूसरा, ती, तीसरा या चौथा, ठीक है। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन तृतीय सोपान, ठीक है। सी ऑप्शन तृतीय सोपान। पूर्वानुबंध में होता है, क्या होता है पूर्वानुबंध में? संदर्भ, परिशिष्ट, उपसंहार या प्राक कथन, ठीक है। तो पूर्वानुबंध में क्या होता है आपका? प्राक कथन होता है। उपसंहार होता है पूर्वानुबंध, मध्यानुबंध या पश्चानुबंध। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
रूपरेखा की वैज्ञानिकता, परिपूर्णता और वस्तुनिष्ठ दृष्टि से ही उत्कृष्ट कार्य की परिणति संभव है, ये किसका कथन है? सुचित्रा कश्यप का, डॉक्टर नगेंद्र का, नामवर सिंह का, विजय मोहन शर्मा का। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा? सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? डॉक्टर सुचित्रा कश्यप। ठीक है, शोध प्रविधि पुस्तक के लेखक हैं, कौन है? डॉक्टर नगेंद्र हैं, विजय मोहन, विनय मोहन शर्मा हैं, डॉक्टर उमाकांत गुप्त हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो शोध प्रविधि पुस्तक के लेखक आपके हो जाएंगे विनय मोहन शर्मा। ठीक है, परिशिष्ट है, परिशिष्ट क्या होता है? पश्चानुबंध, पूर्वानुबंध, मध्यानुबंध या इनमें से कोई नहीं। तो परिशिष्ट आपका हो जाएगा पश्चानुबंध। क्या हो जाएगा? पश्चानुबंध। यूनिकोड क्या है? यूनिकोड आपका क्या होता है? यूनिकोड एक टेक्नोलॉजी होती है। क्या होती है? एक टेक्नोलॉजी। यहाँ पर कह रहा है कि यूनिकोड फॉन्ट के कितने रूप होते हैं। यूनिकोड फॉन्ट के यहाँ पर आपको बताने हैं कि रूप कितने होते हैं। ठीक है, आपके ऑप्शन है दो, तीन, चार, पाँच। तो आपके जो यूनिकोड फॉन्ट होता है वो पांच, तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि यूनिकोड फॉन्ट जो होते हैं वो तीन प्रकार के आपके होते हैं। शोध का अंग्रेजी रूपांतरण, शोध को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ठीक है, ये चीज़ हमें बतानी है। तो शोध को आपको पता है रिसर्च शोध के लिए कहते हैं। ठीक है, रिसर्च किसके लिए कहते हैं? शोध के लिए ही कहते हैं। Hindi फॉन्ट जो होते हैं वो आपके दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखना, Hindi फॉन्ट दो प्रकार के होते हैं आपके। वे फॉन्ट जो यूनिकोड मानक के अनुसार होते हैं तथा कंप्यूटर के प्रचालन तंत्र के स्क्रिप्ट इंजन का प्रयोग करके टेक्स्ट प्रदर्शित करते हैं, क्या कहलाते हैं? यूनिकोड फॉन्ट, नॉन यूनिकोड, उपर्युक्त दोनों या कोई नहीं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन हो जाएगा आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा नॉन यूनिकोड फॉन्ट है? कौन सा है? मंगल, कृतिदेव, लोहित नागरी या सकल भारती। तो जो नॉन यूनिकोड फॉन्ट है वो है आपका कृतिदेव। ठीक है, कृतिदेव, यानी कि सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका निम्नलिखित में से कौन सा नॉन यूनिकोड फॉन्ट नहीं है? बॉकमैन, कृतिदेव, चाणक्य या मंगल। तो मंगल जो होता है वो आपका नॉन यूनिकोड फॉन्ट नहीं होता है। ठीक है, अवलोकित सामग्री का संभावित वर्गीकरण, साधारणीकरण एवं सत्यापन करते हुए प्राप्त पर्याप्त कर्म विषयक और व्यवस्थित पद्धति है, ये कथन किसका है? करते हुए। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा इसमें सही आंसर? ए ऑप्शन आपका लुंडबर्ग, लुंडबर्ग आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पावर पॉइंट है, पावर पॉइंट क्या होता है? एक तकनीकी है, प्रोग्राम है या सॉफ्टवेयर है। तो पावर पॉइंट आपका एक सॉफ्टवेयर होता है। क्या होता है? पावर पॉइंट आपका एक सॉफ्टवेयर होता है। पीपीटी पीपीटी के अंतर्गत पेज को क्या कहा जाता है? पीपीटी के अंतर्गत क्या कहा जाता है? स्लाइड। क्या कहा जाता है? स्लाइड। प्रेजेंटेशन की स्लाइड तैयार करने की रूपरेखा को कहा जाता है। प्रेजेंटेशन की स्लाइड तैयार करने की रूपरेखा को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लेआउट। क्या कहा जाता है? लेआउट आपका कहा जाता है। प्रेजेंटेशन के समय एक स्लाइड के बाद दूसरी स्लाइड आने की प्रक्रिया क्या कहलाती है आपकी? क्या कहलाती है? स्लाइड, मूविंग, कंट्रोल या ट्रांजिशन। तो आप बताएंगे कि स्लाइड ट्रांजिशन उसे कहा जाता है। प्रेजेंटेशन की रंग योजना को क्या कहा जाता है? थीम कहा जाता है। प्रोग्राम, कलर कॉम्बिनेशन या रूपरेखा, तो थीम उसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थीम कहा जाता है। ठीक है, जो बोले गए शब्दों को पहचान कर उसे पठनीय पाठ में परिवर्तित कर देता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं उसे? आपने बोला और उसे किसमें कन्वर्ट कर दिया उसने? पठनीय पाठ में। ठीक है, तो उसे कहते हैं स्पीच, यानी कि बोलना, और टू स्पीच से टेक्स्ट। ठीक है, स्पीच से टेक्स्ट में उसे कन्वर्ट करने को स्पीच टू टेक्स्ट कहा जाता है, टेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अनुस्मारक मशीनी अनुवाद योजना क्या है? अनुस्मारक मशीनी मशीनी योजना अनुवाद अनुवाद योजना क्या है? यहाँ पर हो जाएगा मानव अनुवादक के समान मशीनी अनुवाद करने का प्रयास, Hindi में अनुवाद करने का प्रयास, सभी भाषाओं में अनुवाद करने का प्रयास, या सभी। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है संगणक साधित भाषा अधिगम है, क्या है? संगणक की सहायता से भाषा सीखना है, संगणक की सहायता से गणना करना है, संगणक की सहायता से चर्चा करना है, या उपर्युक्त सभी। तो संगणक साधित भाषा कहते हैं संगणक की सहायता से भाषा सीखना। किसे कहते हैं? संगणक की सहायता से भाषा सीखना। पाणिनि पार्सर क्या है? अनुवाद परियोजना, शब्द संसाधन, यूनिकोड, अक्षर ज्ञान। तो जो पाणिनि पार्सर है वो है अनुवाद परियोजना। क्या है? अनुवाद परियोजना आपकी कहलाती है। कह रहा है संगणक साधित भाषा शिक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, शिक्षक की, विद्यालय की, संगणक की या सभी की। तो जो संगणक साधित भाषा होती है उसमें शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। <clears throat> संगणक संगणक साधित साधित शिक्षण पद्धति में संगणक साधित शिक्षण पद्धति में विद्यार्थी और शिक्षक संगणक के माध्यम से कहीं से भी पढ़ पढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है? प्रेजेंटेशन कौन से प्रोग्राम से बनाई जाती है आपकी? पावर पॉइंट के द्वारा बनाई जाती है। पावर पॉइंट स्लाइड में स्पीकर नोट्स बनाने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है आपका? तो यहाँ पर शॉर्ट नोट है, स्लाइड नोट है, साउंड नोट है, नोट्स व्यू। तो यहाँ पर नोट्स व्यू इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है।
आप स्लाइड शो को कैसे रोक सकते हैं? ईएससी जो की होती है उसे दबाकर क्या कर सकते हैं, डिलीट को, ईएससी को राइट एरो या लेफ्ट एरो। तो यहाँ पर ईएससी जो होता है, ईएससी की को आप दबाकर क्या कर सकते हैं, स्लाइड शो को रोक सकते हैं, ठीक है। स्लाइड में केवल टेक्स्ट देखना चाहते हैं तो इनमें से कौन सा टैब प्रयोग करेंगे? अगर आपको सिर्फ टेक्स्ट देखना है स्लाइड में तो आप प्रयोग करेंगे किसका? एक ऑप्शन होता है आउटलाइन का, किसका? आउटलाइन का एक प्रयोग होता है, आउटलाइन के द्वारा आपको सिर्फ टेक्स्ट दिखेगा उस स्लाइड का, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यदि आप स्लाइड का क्रम बदलना चाहते हैं मान लो, तो आप किस व्यू ऑप्शन का प्रयोग करेंगे? स्लाइड सॉर्टर व्यू, यानी कि normal view, notes page, slide sort view, slide sorter view, ठीक है। स्लाइड सॉर्टर व्यू का आप प्रयोग करेंगे। कह रहा है इनमें से कौन सी की आप स्पेलिंग चेक करने के लिए करते हैं? तो अभी इससे पहले वाली यूनिट में मैंने बताया था एफ सेवन से क्या होता है, स्पेलिंग चेक होती है, एफ फाइव से आपका क्या होता है, रिफ्रेश होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे। एनिमेशन क्या है? एनिमेशन क्या होता है? स्थिर चित्रों को गति देना। क्या होता है? स्थिर चित्रों को गति देना ही एनिमेशन कहलाता है। कह रहा है विशुद्ध मूल, विशुद्ध अथवा मूल शोध में किस विषय का अध्ययन किया जाता है? या विशुद्ध अथवा मूल शोध में किस विषय का अध्ययन किया जाता है? गणित का, मूल विज्ञान का या दोनों का? तो यहाँ पर विशुद्ध अथवा मूल शोध में दोनों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। शोध प्रश्न कितने उद्देश्यों को पूर्ण करता है? शोध प्रश्न कितने उद्देश्यों को पूर्ण करता है? दो उद्देश्यों को आपका पूर्ण करता है। यहाँ पर शोध पदों की वैज्ञानिक विधि के कितने क्रम हैं? कितने क्रम हैं आपके? सात हैं, आठ हैं, नौ हैं या दस हैं? तो यहाँ पर आठ क्रम इसके होते हैं, ठीक है। निम्न में से किस अवस्था में विचारों और मुद्दों की व्यापक रेंज को संभव बनाया जा सकता है? ठीक है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही इसका हो जाएगा, ठीक है। ए ऑप्शन इसका सम्मेलन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। शोध के किस प्रकार के मौजूदा स्थिति में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है? जिस क्रियात्मक शोध होता है, ठीक है, क्रियात्मक शोध में मौजूदा स्थिति में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। कह रहा है मूल्य शिक्षा प्रदान करने का सर्वोत्तम तरीका है। मूल्य शिक्षा प्रदान करने का सर्वोत्तम तरीका कौन सा है? तो यहाँ पर मूल्यों को आदर्शात्मक प्रस्तुति देना, मूल्यों पर आदर्श आदर्शात्मक प्रस्तुति, विमर्शी सत्र, शास्त्रीय ग्रंथों पर चर्चा करना, ये सभी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बावन का क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? बावन नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है? मूल्यों पर आदर्शात्मक प्रस्तुति अथवा विमर्शी सत्र, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि शोध करने के लिए निम्न में से कौन सी आरंभिक अनिवार्यता की अपेक्षा है? ठीक है, अनुसंधान प्रश्न तैयार करना, अनुसंधान परिकल्पना निर्मित करना, अनुसंधान अभिकल्प विकसित करना, या कौन सा हो जाएगा इसमें सही आंसर? तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। सैंपलिंग केसेस का आशय क्या है? सैंपलिंग केसेस, लोग, समाचार पत्र, टेलीविजन कार्यक्रम आदि की सैंपलिंग करना क्या कहलाता है? सैंपलिंग केसेस, ठीक है। सैंपलिंग केसेस क्या कहलाता है? लोग, समाचार पत्र, टेलीविजन कार्यक्रम आदि की सैंपलिंग करना। तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाता है आपका। कह रहा है एक थीसिस शोध प्रबंधन में चित्र एवं तालिकाएं पाई जाती हैं, कैसी होती हैं? अंतिम अध्याय में, एक अलग अध्याय में पाई जाती हैं, या मूल पाठ में ही पाई जाती हैं, या परिशिष्ट में पाई जाती हैं। तो हमारा सही आंसर है आपका मूल पाठ में ही आपकी पाई जाती हैं। शोध प्रबंध कथन है, शोध प्रबंध किसका कथन है? दृढ़ कथन है, एक प्रेक्षण है, एक तथ्य है, या विचार विमर्श है। तो यहाँ पर शोध प्रबंध जो कथन है वो है दृढ़ कथन, ठीक है, दृढ़ कथन आपका सही आंसर हो जाएगा। शोध किस प्रकार का प्रशिक्षण है? शोध किस प्रकार का प्रशिक्षण है आपका? औपचारिक है, अनौपचारिक है, दोनों है, ठीक है। तो शोध जो है वो आपका एक प्रकार से औपचारिक जो है प्रशिक्षण है, ठीक है। शोध से व्यक्ति में किस प्रकार का विकास होता है? शोध से व्यक्ति में किस प्रकार का विकास होता है? बौद्धिक होता है, धार्मिक होता है, सामाजिक। तो ठीक है, बुद्धि का उसमें विकास होता है। तो शोध से किसका विकास बताएंगे हम? बौद्धिक जो है विकास बताएंगे। शोध का प्रकाश प्रकार है, शोध किस प्रकार का होता है? क्या मात्रात्मक होता है, विश्लेषणात्मक, गुणात्मक और विवरणात्मक होता है? तो सभी प्रकार के ये क्या है? शोध होते हैं, ठीक है। ये सभी प्रकार के किसके हैं आपके? शोध के। अंग्रेजी में क्या कहते हैं इसे शोध को? अभी बताया था मैंने, बताइए, रिसर्च, एप्लीकेशन या दोनों, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है आपका वो है रिसर्च। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, किसी समस्या के व्यवस्थित अध्ययन करने या किसी समस्या से संबंधित ज्ञान को बढ़ाने के निष्पक्ष प्रयास को शोध कहा जाता है। ये परिभाषा किसकी है? पीवी यंग की, सी ए मोसर की, बोगार्ड्स की या थियोडोरसन की, ठीक है। तो ये परिभाषा आपकी थियोडोरसन की हो जाती है, ठीक है, थियोडोरसन की ये परिभाषा है। अगली परिभाषा भी देख लीजिए किसकी है, ये कह रहा है नवीन तथ्यों की खोज, प्राचीन तथ्यों की पुष्टि करना, तथ्यों की क्रमबद्धता करना, ठीक है, पारस्परिक संबंधों तथा कारणात्मक व्याख्याओं के अध्ययन की व्यवस्थित विधि को शोध कहते हैं। ये परिभाषा किसकी है? ये परिभाषा आपकी है पीबी यंग की, ठीक है, पीबी यंग की ये परिभाषा हो जाती है। तो यहाँ पर आपकी Hindi की जो है कुछ क्वेश्चन और बचे हैं आपके, ठीक है। पीबी यंग की आपकी लास्ट वाला क्वेश्चन क्या था, ठीक, तो ये आपके क्वेश्चन और बचे हैं, ये और देख लेते हैं, एक दो परिभाषाएं और बची हैं, अभी देख लेते हैं। कह रहा है ज्ञान की किसी भी शाखा में नवीन तथ्यों की खोज के लिए सावधानी पूर्वक किए गए अन्वेषण अथवा जांच पड़ताल को शोध कहते हैं। ये किसका कथन है? किसका है? रेडमैन या मोरी का, डॉक्टर बैजनाथ का, advanced learner dictionary of correct English का, या आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्या है, शोध स्वरूप एवं मानक व्यवहारिक कार्यविधि शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, तो यहाँ से डॉक्टर विनय मोहन शर्मा है, नागेंद्र हैं, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, बैजनाथ सिंघल हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ से शोध प्रविधि पुस्तक के लेखक हैं कौन है भाई? आचार्य हजारी प्रसाद हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, या विनय मोहन शर्मा हैं। तो जो शोध प्रविधि पुस्तक है ये किसकी है? ये है आपकी डॉक्टर विनय मोहन शर्मा की, ठीक है, ये डॉक्टर विनय मोहन शर्मा की पुस्तक है। शोध और सिद्धांत किसकी पुस्तक है? डॉक्टर नगेंद्र की, विनय मोहन शर्मा की, बैजनाथ सिंघल की या रामचंद्र शुक्ल की। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आठ नंबर को जो है आठवीं यूनिट जो थी इकाई नंबर आठ आपकी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ से जितने क्वेश्चन बन सकते थे आपको सभी क्वेश्चन करा दिए गए हैं। आप इस पूरी वीडियो को, इस पूरी प्लेलिस्ट में जितनी भी आपकी वीडियो बनी है Hindi से संबंधित, आप पढ़ लेंगे तो आपको ना तो किसी के साथ किताब की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको जो है कहीं और से पढ़ने की आवश्यकता है। आप इसी को दो से तीन बार देख लेंगे तो आपका जो है पेपर बहुत आसानी से जो है सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी यूनिट आप जो है कंप्लीट कर लीजिए एक बार, और मिलते हैं <clears throat> जो है अगले किसी सेशन में। तब तक के लिए धन्यवाद।